नवस्कार दोस्तों आज एक बार फिर से आपका स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल मैंत्री धरावर और आज हम जो क्लास का एक टोपिक है क्लास टैंट का या याणि समानतर आपकी उसके बारे में डिटेल्स से चाचा करेंगे तो जुड़े रही हैं हमारे साथ देखे सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं गिए यानि समांतर जो स्रेड़ी होती गया है तो इस प्रकाद से अगर कोई श्रंखला है सबसे पहले इसका नाम ही देखते हैं पर समांतर समांतर का मतलब जिसमें समान अंतर हो कैसा अंतर हो समान जिसके पदों का अंतर क्या हो समान हो अब जैसे एक स्रेडी देख लिए हमने है टो फो चिस एक यह एठे अब अब हमने इनके बीच का अंतरते का इन थे हैं इंक करमात्र पadосा अंतर समान है तो इसको कौन से होती हो समांतर, स्रेडि जैसे यह देख लिए हमने कोई समांतर स्रेडी है 10, 15, 20, 25 हम देखेंगे कि यह समांतर स्रेडी है या नहीं है तो हमने इन दोनों कर्मा गतों को पद होगा जो अंतर देखा उसका कितना है 5 इसका कितना है 5 इसका कितना है इसका भी 5 है तो अगर अंतर समान है इसका मतलब कौन स्रेडी में है यह समांतर स स्च्रक्टरिकी हो सकती है यह माँहनस का SEE मैंट प्लस का एक my and 25 इस तरी की से अभव ये भी सोच्टमी कि दो इंका जो इन इतर दो इनका अंतर दो समांतर स्रेडि में पदों का अंतर प्लस में भी वह सकता है जैसे एक स्रेड़ी देखते हैं जैसे अपने हैं 20 इस से वंटेंग यूसके बाद मिंदेज डैस देश of मिन रखरिए इसको कोंनाष एक स्माने अंतर कैसा होना चाहिए समान होना चाहिए, चाहिए प्लस में हो, चाहिए माइनस में हो, और इस समान अंतर को हम क्या कोल करते हैं, इस समान अंतर साइड़ी में इसको कहते हैं सारवंतर D, क्या बोलते हैं इसको सारवंतर D, सारवंतर D, सारवंतर D कोल करते हैं, जो पहला पद होता है, उसको क्या बोल परत्थम पद को क्या बोलते हैं में ए पहला पद हमारा क्या होता है ए परत्थम पड और सार्वंतर क्या होता है और एन एन यानि जैसे इसका कोई समांतर सेड़ी जोा व्यापक पद होता है उसको क्या और करते हम एंग्जांपर से समझेंगे आपन मैं अग्याद करने का सुत्र होता है इसका वह होता है अन बराबर ए की प्लस और ग्मारेश दि जहां A तो है अपना प्रथम पद, N है पदों की संक्या, D है अपना सार्वांतर, D क्या है हमारा सर्वांतर, यह सार्वांतर जो भी है, सर्वांतर D, इस तरीके से हमारी यह होते हैं, अब जैसे एक एक जामपल से अपना एक जामपल लेते हैं, कि किसी जो एक जामपल है, को इस रेडियस, 2, 7, 12, डॉट, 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 इसका कौन सा पद गयाद करना है, दसमापल, कौन से गयाद करना है, अपने को, दसमापल, तो अगर हम दसमापल गयाद करेंगे, तो हमको सबसे पहले हम देखेंगे कि इसका पहला पद क्या है, तो हमने पहला पद हमने देखा कि स्टाइस का तोंने देख कि पहला पद हो वो कितना है हमारा कुर जो पहला पद है वह मरेभा मारा ए ब्राबर है Do एन पहला पना ने डू हमने पने प्टों की संख्रिक्पे संख्रिक अइन ब्राबर कितनी है दस ज Because कुण सा पद ग्याद करना था दस वापत अब हमने देख ऐसारवांतर तो सारवांतर डी को कैसे निकार दें दो करमागत पदों का अंतर यानि पहले और दूसरे पद का अब हमको यहाँ पर यह बात देख रही है अगर कोई स्रेडी अगर स्रेडी आरोई करम में यानि असेंडिंग ओडर में है तो उसका जो सारवंतर वो किसमें आएगा प्लस में और अगर कोई स्रेडी जो है कोई से आंतर में कोई से करम में अगरोई यह डिसेंडिंग ओडर में तो उसका सारवंतर किसमें आएगा माइनस में अब हमको देखते ही बन रही है कि यह दो है यह साथ है यह बाला है इसका मतलब पद्धों किसे गया हो, बढ़ रही है, इसका मतलब कौन से करम में, यह आरोई करम में, और आरोई करम में है, तो इसका सारवांतर किसमें होगा, माइनस में, हमने देखा यह कौन से करम में, आरोई करम में, तो सारवांतर में, प्लस में, देखा दोनों का अंतर क इतना है पाँच अब जो हमारा व्यापक प्ध है इसको क्या बोलते हैं लिए पक पॉन्ड है तो जो व्यापक पड़ है एन तो देखो एन कमांड क्या हो जाएगा दस एन डस वह प्द क्या हो वह क्या होगा और आ ए A प्लस N माइनस 1 D A कमान रकाम ने 2 प्लस N कमान कितना था या आपड 10 N कमान कितना था 10 हल करते हैं 10 माइनस 1 इंटू D कमान क्या है 2 2 D कमान है सुरी हमारा 5 2 प्लस अब देखो सबसे पहले हम ब्रेकिट को हल करते है तो 10 में से एक गया तो कितना हो देखा 9 और 9 को किसे मल्टिप्लाई कर देंगे 5 से 2 प्लस 5 नाम 45 तो इसका जो N वा पद या निद दसवा पद हो कितना आ गया 47 कितना गया 47 पहला पद कितना था 2 दूसरा पद कितना था 7 तीसरा पद था लगा लिए कौन सा पद गयाद करना है D.N.I. पदो की जो सारवंतर वो पता लगा लिए अब जो A.N.I. उसके फॉर्मिले में रख दिया तो हमारा कौन सा पद आ गया 10 वा पद एक तो इस तरीके के सवाल आते है दूसरा यदि हमसे इस तरीके का पूछ ले कि जैसी है Second Question दे रखा है हमारा Question क्या है हमारा इस तरीके का Question आ जाए तो कोई A.P. है इसको कौन सा पद माइनस कैसी है देखो यह A.P. कौन सा है हमारी तो A.P. हमारी 21 18 और 15 डोट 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 यह कौन सी है हमारी A.P. है अब हमने देखा शुरुआते हम पहले सबसे पहले मैंने आपको बता है था कि A.P. का पहला पद्गोन सा A. कितना है 21 ठीक है अब हमने देखा कि हमारी जो A.P. है वो Ascending order में है या Descending order में Ascending, Descending के आप हो देखो पहला देखो और किसी कोई साथ पद देखो लास्ट का है तो लास्ट का कोई साभी 21 ठार यह 15 था इसका मना पद गया होगे गट गए तो मना कौन सा order में है Descending order में अब जब Descending order में है तो हमारा जो सारवंतर वो किस में आएगा माइनस में अब देखो हमने देखा 21 और यह 18 बताओ कितना अंतर है इसका तो हम देखेंगे 18 माइनस 21 पराबर माइनस का 3 एक संक्या प्लस की एक संक्या माइनस की होती है तो बड़ी में से छोटी गटती है 21 में से अठरा गटता है तो कितना 3 और चिन किस का रहेगा जो बड़ी संक्या उसका चिन रहेगा हमारा तो इसका सारवंतर कितना गए है माइनस का 3 अब दो हमको दे रखा है कि कौन सा पद माइनस 1 कैसी है तो हमने देख लिया कि कौन सा एनुआ पद एन बराबर कितना मान लिया हमने माइनस का 1 कैसी व्यापक पद है हमने मान लिया एन वापद मान लिया कि ये कितना है माइनस का 1 कैसी है अब देखो माइनस का 1 कैसी है अब हमको क्या देखना है एन का मान गयात करना हमको तो n वहोंपत किया गया है हमने माइनस का 21 अब सुत्र क्या रहते हमारे, a, n बविद एवदर क्या होटा है, e, plus n-1, d हमको क्या गया्ठ करना है, n पदों की संख्या गयात करना है याली n का माँन क्या है, n का मान हमको गयात करना है ठीक है, सुत्तर में रखें, a n का मान कितना है, minus 81, बराबर a का मान कितना है, a का मान है, हमारा कितना थे, 21, ठीक है, प्लस n minus 1, पता नहीं, n का मान पता नहीं, minus 1, into d का मान है, वो कितना है, हमारा minus 3, रख दिया, जो जो मानम को दे रखे थे, वो मानम ने, जो फोर्मूला था उसमें रख दिए अब देखो यह 21 है यह इदर आएगा तो किसका हो जाएगा माइनस का तो माइनस का कैसी तो पहले से और माइनस का 20 और आ गया बराबर n-1 multiply माइनस का 3 ठीक है माइनस की संक्या यह भी माइनस की यह भी माइनस की तो आपसे दो रों जूड़ेगी तो कितना हो गया तो यह हो गया हमारा 102 माइनस की 102 बराबर n-1 into minus का 3 अब देखो यह minus का 3 multiply यह इदर आएगा तो किसमें होगा दिवाइड में तो माइनस का 102 बटे माइनस का 3 बराबर n-1 माइनस से माइनस कैंसिल हो गया इसको कैंसिल करते है तीन से कितनी बार हो गया तीन बार बच्चे का कितना है एक बारा कितनी बार होता है च्यार बार यानि कितना आ गया 25 कितना गया 34 tealy and minus 7 बराबर कितना गया मएरा dokola और आन कमान क्याथ करेंगे तो ये मांड को उदर वेज़ने इन इन की की इसब persuaded गाफ plus जो हमारा एन कमान ऊपी western TE ninety units तो हूरा जो कून सा पता पैट यह स्वा वह कितना होगा महाências कितना होगा माइनस का 81 कौन सा पद होगा 35 वो पद हमारा कितना होगा माइनस का 81 तो इस तरीके का भी सवाल आ सकता है कि हमको पदो लास्ट का पद दे दे कोई सा पद और पूछे कि इसमें पदों की जो और सा पद है जो यह है तो इस तरीके से हमको इसको करना है अब हमारा ऐसा सवाल आ जाए कि हमने देखा कि एक पी का क्या ग्याद करना हमने को 31 पद एक पी का हमको ग्याद करना है 31 पद 31 हमको ग्याद करना है करना हमको ग्याद करना है अब को देख मूं रख है कि ए गया रहा कितना है अरतीस तीज है और को सब्सक्राइब कि देरेख ए शोला बराबर कि दिरुकार थेख तेन अ अब हमको पता है यह जो फोर्मॉला होता है वो कितना होता है यह प्लस एंड माइनस वण डी इसमें रखें हम इस वाले से देखे तो इसमें एन कमान कितना होगा इस वाले में इसमें एन कमान हमारा होगा वो कितना होगा ग्यारा ठीक है और कोई दे रखा क्या नहीं दे रखा देखो एन कितना है अड़तीस एक कमान पता है क्या नहीं पता एक का यह प्लस एन कमान कितना है मारा ग्यारा एन कमान दे रखा है ग्यारा तो ग्यारा माइनस एक इंटू डी कमान पता है क्या नहीं पता 38 बराबर एक प्लस गयारा में से एक गया तो दस और दस को डी से उना करेंगे तो कितना हो जागा दस यह क्या हो गया हमारा समीकान नंबर एक शेम या देखेंगे यह कौन सा सोल अपद यानि एन कमान कितना हो गया देखो फोर्मले में रखेंगे ए एन बराबर फोर्मला था ए प्लस एन माइनस वन दे शोल अपद कितना था तेतर एक कमान हमको पता नहीं एन कमान कितना है 16-1-D कमान पता में तेतर बराबर ए प्लस 16 में से गया तो 15-d समीकान नंबर 2 अब हमारी क्या होगे दो समीकान बनके एक तो एक और एक दो अब हम दोनों समीकान से हमको पता है कि जो समीकान होते हैं और इसमें 4 अकौर सियाओs यह ए है रोडी है इसमें कोन सी यह है और दी यह उनका मानियात कर सकते हैं जैसे करते हम कौन सी विधिसे समीकाण एक में से 2 ये हमने पहले समझ रखाय है कि यह जब गुनांग समान है यहां पर देखो pivotal और यह का गुनांग समान है इसलिए गठाने वाले विधी से कर देते हैं तो देखो एक मेंसे दो को गतांएंगे तो में 38 बराबर A प्लस 10 टेण फूर कि खतेटर प्लस 15-T गट आते हैं तो हम क्या होता है हमारा चिन चेंज होता है यह फुर्स है तो माइनस यह प्लस है तो माइनस दो यह 38 ऐ यह 28 है यह 28 एश कर भ्रिष आप गञारी छीफ का मलग घटेगा तो अब तीन में से आख जाता है क्या नहीं जाता तो इधर देखो यह A से 1 एक यह कैंसल हो जाएगा अब यहां पर कितना था 15D 15D और यह कितना था 10D तो किसका बचेगा माइनस का 5D ओके माइनस से माइनस दोनों तरफ कैंसल हो जाते हैं तो जो 35 बराबर क्या जाएगा 5D और D की वैली निकालेंगे तो क्या लग जाएगा पांच का क्या लग जाएगा बार लग जाएगा तो कितनी बार जाएगा सात बार तो D का मान हमारा कितना आगया सात यानि हमारा जो सार वन तरता वो कितना आगया सात और क्या निकालना है तो हमको देखो D का मान पता लग गए तो हम एक का मान ग्यात कर सकते हैं एक का मान हम एक से तो देखो 38 यानि 38 बराबर एक कमान कितना था हमारा पता नहीं प्लस दी कमान कितना आ गया हमारा साथ साथ को किसे गुना कर देंगे दस से दस गुना साथ 38 बराबर एक प्लस दस साथ सतर एक कमान निकालेंगे तो देखो सतर इदर आएगा किस का जाएगा माइनस का 38 माइनस सतर बराबर ए 38 माइनस सतर बराबर ए अब देखो इसका 31 वा 58 माइनस सतर बराबर ए तो इसका कितना आ गया हमारा माइनस का 32 यहनी जो हमारा पैला पद था हमारा कौन सा पद आ गया जुप कहला पद था वह में अगा डंस माइनस का 32 अब हमारा पहला पद आ गया तो हमको कौन सा पध गयाक करना है तो देखो हमको गयाद करना है वो 31 अब 31 वपद गयाद करना तो 31 बराबर जो सुक्तर था हमारा A plus N minus 1 D A कमान हमारा कितना आ गया minus K 32 plus N कमान N कमान कितना है 31 minus 1 into D कमान कितना था हमारा वो था हमारा कितना 7 रख दिया minus 32 का 32 31 में से ए गये दो 30 30 गुना 7 minus का 32 plus 30 को 7 से गुना करते हैं कितना था है 210 अब एक संके किसकी plus की एक संके किसकी minus की तो अब हम गठाना है देखो 10 में से दो गए तो 8 या कितने पर चे 20 20 में से 3 गए तो 17 यानि कि हमारा जो 31 पद होगा वो कितना होगा हमारा 178 कितना होगा है 178 इस तरीके से हम यदि हमको कोई भी 2 पद दे रख्या हूँ यानि कि कोई भी अगर यह जैसे आपर दे रखा था है 11 पद और 16 पद इस तरीके से हमको कोई 2 पद दे रख्यों और हमसे 3 पद मिकलवाए तो उस्त की विदी हमारी क्या रहती है इस तरीके से हम दोनों पदों को इस विदी से हम अलिप कर सकते हैं इस विदी से हम निकाल सकते हैं अब जैसे हम को देदे कि कोई पद दे दिया हमको हमारा जो नेक्स्ट कुछन है वो इस तरीके का है यदि हमको यहां दे दिया कौन सा सत्रवा पद इस तरीके का हमारा सवाल ओसकता है यदि किसी समांतर स्रेड़ी का सत्रवा पद दसवे पद से कितना अधिक है साथ अधिक है कौन सा पद सत्रवा पद यानि ए सत्रा वो क्या है हमारा ए सत्रा दसवे पद से दसवे पद से यानि ए टैन से कितना अधिक है कितना अधिक है, 7 अधिक है, तो क्या गयाद करना है, हमको D गयाद करना है, ठीक है, सत्रोवा पद, दस्विए पद से 7 अधिक है, सत्रोवा पद, दस्विए पद से कितना अधिक है, साथ अधिक है तो हमको क्या गयात करना है अब देखो इसका फोर्मला वोई रहता है a प्लस देखो n-n कमान कितना यहाँ पर 17 तो 17 में से 1 गया तो कितना बचेगा 17-1 into d इधर वड़ा इसको a 10 को क्या लिखोगे तो देखो यहाँ पर n कमान कितना 10 तो 10 में से 10-1 इंटो दी प्लस सेवन रख दिया हमने जो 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 फोर्मला होता हुआ उसके अकोडिंग हमने वैल्यू सेट कर दी अब देखो ए प्लस सत्रह में से गया तो 16 डी बराबर ए प्लस दस में से गया तो 90 प्लस सेवन दोनों तरफ यह है तो एसे ए कैंसिल आउट हो जाएगा यहां क्या बचाए 16 डी बराबर 90 प्लस सेवन इस 90 को इदर लेके आते हैं तो किसका हो जाता है माइनस का 90 बराबर सेवन कितना डी बचा सेवन डी बराबर सेवन और आपको आता है कि यहां पर आप इसका बाग लग जाएगा सेवन का सेवन को सेवन से कैंसल आउट किया तो डी कमान किया जाएगा हमारा एक तो अगर इस तरीके से आपको दे दे कि, यहां दे रिखा, जिस तरीके से कि, कोई पद आप से इतना आधिक है, या इतना कम है, तो आपको जो पद दे रिखा है, उसको, और equation को set कर देनी है, और आपको जो भी निकले, अब यहां पर हमको क्या देती है, D, अब आपको D दे लेकिझा निखाव हम चाह तो कोई से पद निकार सकते हैं या कोई पद निकलवाए यह नहीं इसलिए यह का ये कर दिया अब अगला जो इस तरीके से हम किया गया graduate कर सकते हैं हमने देखा अभी तक क्या heck कि क्या है पदों का योग जो समांतर सेडिया है इतने पदों का योग घाथ किया करो तो उसको हम कैसे कैल्कुलेट करते हैं तो देखिए जो पदों का कैलकुलेट की जादी सम है उसको योग याद करना हों में तो जो सुत्र होता है उसका यह होता है हमारा प्लस एन माइनस वन डी सुत्र क्या होता है एन बाइट टू ए प्लस एन माइनस वन डी अब देखो इस जो सुत्र है इससे क्या पता प्लस लगता है हमको एन पदों का यो अभी इसी सुत्र का क्या है एक सिंपल रूप है और वह यह इस तरीके से है देखो एस एन बराबर एन बटे दो क्या होता है ए प्लस एल या लास्ट का पड़ पहला और लास्ट के पड़ को जोड़ दे और उसमें किस का बाग भी इसको एन भाइटू से मल्टिप्लाइ कर दे तब भी हमारे पड़ों का योग गयाते कर सकते है और बसरते हिए कि यहाँ पर आ के नहीन स्वान पर से करेंगे अब आई यह देखते हैं यहां पर यह कोई समान पर से लिये है से कि माइनस के 37, माइनस के 33, माइनस के 39, यह एक है, और N का मान के दान दे दिया, पदो की संख्या, वो दे दिया हमारी 12, रहना के लाख Gef Мих això click ID 6 कि यह क्या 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 व्यार् consort सकते बिल्कुल कर सकते दोकरमा त्थ रेक तोर्न का अंतर निकाल कर तो स ост्रिक 53 व्य क्या गटाइंगे का गटाएंगे यह तो गटाने का और ये चिंद्ध तो तरक है मैनस सब्सक्राइब बाइनस का 33 और पलस का सेंटेष कि इसका सारवन्तर कितना हुआ च्यार याई डी का माने कितना होगा हमारा च्यार और वैसे भी हमने देखा था आपको बताया शरुवात में इसमें ये पद माइनस का माइनस का ती से माइनस का रंठी से आपको कौन सी मैं यह छे तो को ौव वंस हो। इसका वा डिक सम्था वह किसमें आएगा प्लास में किसमें अब देखते हैं क्या देखें, बारा पदों का योग, तो क्या हमको लास्ट वाला पद दे रखा है क्या, नहीं दे रखा, लास्ट वाला पद नहीं दे रखा है, तो हम कोन सा सुतर यूज़ करेंगे, यह वाला फॉर्मॉला यूज़ करेंगे, एस बारा बारा पदो का यह ग्याद करना था है इसलिए एस बारा एन का मान कितना है पदो की संख्या तो यह होगी बारा बटे दो इंटू टू ए टू मल्टिप्लाई एक का मान कितना है माइनस का 37 एक का एक प्लस एंड माइनस वन एन का मान कितना है 12 माइनस वन इंटू डी का मान कितना मरा यह यह मने फोर्म में रख दिया मन कारते हैं यहां से कितनी बार यह शे बार शे गुणा है। दो-को सघ्षाति सिस्कों साथ दुने जोदा तेन दुने स्षेरेक साथ सो तर तर गिसको सघ्री सफलने topl यह माइन estimates नहीं से मनल्टिप्लाइब एक तो मनस्टिप्लाइ माये जा बारा में यह घ्यारा करेंगे चार से छय गोना 12 हो Business कशोंतर प्लस गर्चोप चम्मार्ज अब देखोंगो एक संक्या मार्च की इसका मलब बड़ी संक्या कटी ज appeal च्की है बड़ीं संक्या गहती है च्मारीत होstand ai बड़ीं संक्या मुझतい है और चिल किसका रहता है जो बड़ींद है विसका तो तो चोंत्र मेसी क्या अते का चौतर में कितना आएगा महारा 30 यानि 30 माइनस का और 30 में से मल्टीप्लाई करते हैं तो इस समानतर सेडी कितने पदों को जोड़े इन सभी को जोड़े तो इसका योग होगा वो कितना हैगा हमारा सम योग को क्या बोलते हैं सम इसलिए ऐसाता है तो योग है वो कितना हैगा हमारा 180 इस तरीके से हम किसी भी अगर समानत्रसेडी का डाइरेक्ट काम को दे दे कि इस काम को क्या ग्यात करना है योग तो हम उसका योग ग्यात कर सकते हैं अब नेक्स्ट वाला क्यूशन देखेंगे वो क्यूशन है हमारा तो नेक्स्ट वाला क्यूशन है कि एपी के 22 पदों का योग ग्याद किए जहां डी का मान 22 और वा जहां डी का मान 7 और 22 वहां पद 149 है देखो एपी कोई एपी है उसके 22 पदों का योग ग्याद करना है यान का मान कितना हो गए हमारा ठीक है और क्या देख है डी का मान कितना है साथ डी का मान कितना है साथ ठीक है 22 वा पद कितना है हमारा 149 जो एबाइस है वो कितना हमारा 1060 विल्कोब है तो तो पहला पद गयात कई से करेंगे तेपर 22 बराबर न वाने से ऐ बाइस का मान कितना है एक 149 बराबर एक कमान हमको पता ने दिजा मान कितना है अज़ा पर साथ है एन कमाल वाइस माइनस एक इनटू साथ एक सो नचास एफ फ्लास 22 में से एक गया थो तक तूंड गूना साथ 1801 चार्श एफ एफ पलॉस सात एकम साथ साद्यूरी सौंड एकसो सैंत आले यह प्लस वा दिसनके इदर आईगित कि स्किल्व जाएगी माइन ऐला पत्ध करेंगे लाश्ट दूसरा वारा सेन बराबर तो csak प्लस एल एन गमान बाइस एस बाइस बाइस बटे तो एक कमान हमारा एक कमान कितना हमारा दो प्लस एल कमान यह लास्ट पद और लास्ट पद कितरा हमारा 149 दो से काटा कितनी बार 11 बार 11 गुणा इन दोनों को जोड़ा तो कितना होगा है 111 इन पद और क्या होगा मुन्टिप्लाय क्या 11 एकम 11 गरपनना 55 प्च पनना पैक 16 ऐसल की पाँच एकम 11 और पॉंच 16 कितरा होगा हमारा 16elin कितना होगा हमारा 1601 जिस समांत्र स्रेडी के का बाइस वापद एक सो उनन्चास हो तो उस समांत्र स्रेडी के बाइस पदों का जो हमारा योग है वो कितना होगा एक सकती इस्तार इस तरीक के अगर कोई सवाल है तो उसको इस तरीके से करना अब जो हमारा लास्ट और नंष्ट इंपोर्टेंट इसको हम बोल सकते हैं soft important क्यु सने है वो इस तरीके से MOR इनके से क्या S या नहीं यह बता रहा है तो हमको यह जो सेड़ी दे रहके है वो क्या है पाँच ग्यारा कि सत्रा तेमिस इस तरीकी की क्या इसका कोई पद है इसका कोई पद कोई पद 301 है या नहीं यह बता रहा है तो इसको तो यह मोस्ट इंप्वर्टेंट क्योंसन थे इस इस बार की ढूल नहीं और इस पसके सब्सक्राइब तरिक इस तरीके कहां कोई दे दे तो हमसे पूचे कि या किसका पद्य ऊस्त है या नहीं है तो इसका मतलब हमने माना कि अगर है तो हमारे पदों की संक्या वो आ जाएगी अगर नहीं है तो पदों की संक्या नहीं आएगी तो हमने मान लिया कि इसका N वा पद है ये 301 यदि N वा पद होगा यदि N वा पद होगा तो N का मान आ जाएगा अगर N वह पद नहीं होगा, तो N कमान है नहीं आएगा, अब देखते आएगे, इसका पहला पद कितना है हमारा, तो पहला पद है कितना, 5, से याफ में आीगा 1 मीजिस में सरफ कोन से याख में आये अगर अगरें आएइगा 5 कि या 1 तो Sun करने हम एन वाला सुथ लगाते ए प्लस एं बराबर में एप इक वाहना लिए को मानगे सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब टारुब एक इंटू सिक्स ओके एंड माइनिस वन का मान मिकालेंगे तो यह कितना जागा 206 में बटे चैनल किसका बाग देना है छे का तो देखा हमने 296 में छे का बाग दिया तो कितना चाचो का 24 कितना बचेगा पांच कितना हो गया 56 में छे का बाग जाता है चानाम 54 नो बार और कितना बचेगा दो बटे 6 अब देखो यह किसका मान आया मारा एंड माइनिस वन का मान कितना गया 49 सहीद 2 बटे 6 अब किसी एपी का कोई पद यानि पदो की संख्याम में सब पदों की संख्या होती है वो किसमें होती है जो प्राकर संख्या उसमें होती है एक दो, टीन यानि कंप्लेट न तरीके से मूण से क्या होते हेत जो होतीए तो अन्द की यह । इसमें क्या है वन्द में आगा इसका मतलब जब मतलब क्या बिचा जाह एन कमान क्या परिमे में परिमे संख्या है अते समान सेड़ी का कोई पद 301 नहीं हो सकता यहां परिमे संख्या इस तरीके से हम इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं किसी भी जो समान सेड़ी है किसी कोई समान सेड़ी है उसको इस तरीके से हम हल कर सकते हैं तो आज हमने जो सीखा था हूँ क्या क्या सीखा था हमारा तो हमने सीखा किसी समान सेड़ी क्या है पदों की संख्या brain गयात करना वरा जो सरवंत Kanye डिकल演 करना पिर जो हमने देखा उसके बाद मिने क्या सिका ऑन का योग यात कर कैसे करते हैं इस तरीके से हमने आज रूसेंट की ऐ则एquinho फाइव थी उसको complete किया तो आसा करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो हमसे जुड़े रहिए इसी तरीके से हम topic wise एक एक topic के बारे में discuss करते रहेंगे फिर मिलते हैं एक next video साथ तन्यवाद